आज की ताजा खबर पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए सल्मान खान इन दिनों अपने लीगल केस को लेकर सुर्खियों में हैं 20 साल पुराने एक केस में उन्हें 5 साल की सजा सुनाई गई है हाला कि अब जमानत पर बाहर आ चुके हैं और आने वाले टाइम में अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट पर काम करेंगे 1988 में फिल्म बीवी हो तो ऐसी से डेब्यू करने वाले सल्मान तीन दशक सेको इंडिस्ट्री में एक्टिव हैं लेकिन कम ही लोग जानते हैं कि उनकी पहली फिल्म की हिरोईन यानी रेनू आर्या का अब कोई अता पता नहीं है सल्मान की डेब्यू फिल्म बीवी हो तो ऐसी को रिलीज हुए करीब 30 साल हो गए हैं इसमें उनकी हीरोईन का रोल एक्ट्रेस रेनू आर्या ने किया था लेकिन आज रेनू कहा हैं और क्या कर रही हैं इस बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं है रेनू का करियर भी 1988 में इसी फिल्म से शुरू हुआ था बाद में उन्होंने चांदनी, बंदारन और जंगवाज जैसी हिट फिल्मों में काम बावजूद इसके रेनू का बोलेवुड करियर सिर्फ 4 साल का रहा इसके बाद वो फिल्म इंडिस्ट्री से लापता होगी